StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत की जीडीपी अगर आप देखेंगे पिछले कुछ वर्षों की तो उसमें आपको काफी उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, स्पेशली कोविड की वजह से। आपको याद होगा 2020-21 की जो भारत की GDP Growth रेट रही थी वो था माइनस फाइव पॉइंट एट परसेंट, एक बड़ी गिरावट आई थी और उसका मेन कारण था कोविड। और ऑब्वियस सी बात है उसका एक बेस इफेक्ट होता है जिसकी वजह से 2021-22 में भारत की जो GDP Growth है वो 9.7% चली गई और फिर उसके अगले साल 7%। लेकिन जो पिछला वाला हमारा फाइनेंशियल ईयर रहा है दैट इज 2023-24 का, इसमें हमारी GDP Growth रेट 8.2% रही है, जो कि एक अच्छी बात है। तो अब क्वेश्चन यह है कि ये जो करंट फाइनेंशियल ईयर है हमारा दैट इज 2024-25 का, इसमें हमारी GDP Growth रेट कैसी रहेगी। अब क्योंकि ऑलरेडी यहां पर 5 महीने बीत चुके हैं तो अब जानना जरूरी है कि जो पहला क्वार्टर था, कहने का मतलब यह है कि अप्रैल, मई और जून, इसको कहते हैं फर्स्ट क्वार्टर। तो यहां पर 2024-25 का जो पहला क्वार्टर गया है अप्रैल मई जून का, उसका GDP Growth रेट कैसा रहा। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिएगा, हमारे जो जीडीपी का डेटा आता है वो 2 महीने के डिले से आता है, तो जून के बाद जुलाई और अगस्त, और अगस्त एंड में ये आपको पहले क्वार्टर का GDP Growth देखने को मिल रहा है जो कि आया है 6.7%। ये आप देख सकते हो खबर, India's GDP growth slows down to a 5 quarter low of 6.7%। और इसी के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे कि आखिरकार कारण क्या है इसके पीछे, इसका कैलकुलेशन क्या हुआ है, मेन आखिरकार सरकार क्या कर रही है। क्योंकि आपको याद होगा पहले क्वार्टर में हमारे यहां पर इलेक्शंस भी रहा था और इलेक्शंस की वजह से भी बड़ा इंपैक्ट बताया जाता है जो जीडीपी के ऊपर आपको देखने को मिलता है। तो काफी कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, कल से हमारा जो नया स्पेशल बैच है study iq का और अभी तक का सबसे बड़ा batch, let me tell you that is Pratigya plus batch start हो रहा है। इसके अंदर सबसे खास बात यह है कि एक तो अगर आप 2025 का प्रीलिम्स भी अगर आप क्रैक कर लेते हैं तो जो पूरा फीस आप पे कर रहे हो ऑलरेडी काफी डिस्काउंटेड रेट पर, वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। साथ ही साथ आपके पास कैश रिवॉर्ड जीतने का मौका है, क्योंकि ये बैच लेने के बाद हर हफ्ते संडे को टेस्ट सीरीज होगा, टेस्ट होगा एमसीक्यू वाला, और जिसके अंदर टॉप रैंक को 11,000 रुपीस का रिवॉर्ड मिलेगा। तो यहां पर मोटिवेशन भी है और साथ ही साथ आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और आपको यूज करना है ये कोड अंकित लाइव, ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो जीडीपी का डेटा है वो किसके द्वारा दिया जाता है। तो ministry of statistics and programme implementation के अंदर आपने सुना होगा एनएसओ के बारे में, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, उन्हीं के द्वारा ये डेटा रिलीज किया गया। और आप देख सकते हैं it is related to the estimate of GDP for the first quarter, मतलब 2024-25 का जो फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हुआ है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेकर, तो यहां पर एक क्वार्टर में 3 महीने होते हैं, तो अप्रैल मई जून क्वार्टर का जीडीपी की हम यहां पर चर्चा कर रहे हैं, तो जीडीपी का डेटा कितना आया है? इट इज 6.7%। अब देखिए ये आपका अनुमान से भी कम आया है, मतलब यहां पर कई सारे पोल वगैरह किए जाते हैं अलग-अलग न्यूज चैनल्स वगैरह के द्वारा, जिसके अंदर यहां पर अनु-, अनुमान ये था कि 6.8% रह सकता है, उससे भी कम आपको ये डेटा देखने को मिलेगा 6.7%। और जहां तक जीवीए का सवाल है, that is gross value added, तो ये आया है आपका 6.8%। अच्छा, ध्यान रखना है आपको, जब हम जीडीपी की बात करते हैं तो ये बेसिकली डिमांड साइड को दिखाता है, जैसे कि कंजम्पशन हो गया, जैसे आपको पता ही होगा ना जीडीपी का जो फॉर्मूला है वो होता है C plus I plus G plus N X, मतलब कि C for private consumption, I for investment, G for government expenditure. और जब हम जीवीए की बात करते हैं तो बेसिकली ये सप्लाई साइड को दिखाता है, मतलब एग्रीकल्चर में कितना प्रोडक्शन हुआ, माइनिंग कितनी हुई, इलेक्ट्रिसिटी कितना, मतलब प्रोडक्शन को ये दिखाता है। और आप देख सकते हैं यहां पर जो जीवीए की वैल्यू आई है वो इसके आधार पर आपको देखने को मिलेगी। एग्रीकल्चर हमारा 2% से ग्रो किया है, माइनिंग 7.2% से ग्रो किया है, मैन्युफैक्चरिंग 7%, कंस्ट्रक्शन 10.5, इलेक्ट्रिसिटी 10.4। तो ये जो सप्लाई साइड है वो जीवीए को दर्शाता है। आई होप आप समझ गए होंगे। तो यहां पर हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं जीडीपी के बारे में, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। अब पिछले कुछ क्वार्टर्स की अगर आप बात करें तो यहां पर आप क्लियरली देख पाओगे किस तरह से हर क्वार्टर में हमारी gdp Growth हुई है, जैसे कि 6.2%, 8.2, 8.1, 8.6, 7.8, और उसके बाद से एक बड़ा गिरावट आपको देखने को मिल रहा है और इस बार आया है जीडीपी का नंबर 6.7%। अब इसको कैसे रीड किया जाए, देखो सबसे पहली चीज यह है कि जब हम बात करते हैं ना कि 6.7%, तो ये हम किससे कंपेयर कर रहे हैं? हम बेसिकली कंपेयर कर रहे हैं वाई ओ वाई, मतलब ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की हम बात कर रहे हैं। मतलब कि 2024-25 का ये जो पहला क्वार्टर है अप्रैल मई जून का, इसको हम कंपेयर करेंगे 2023-24 के पहले क्वार्टर से, मतलब पिछले साल वाला जो अप्रैल मई जून का महीना था उसमें हमारी gdp Growth रेट कैसी रही, ये आप देख सकते हैं, ये था आपका 8.2%। तो उस समय ये 8.2% था और उस समय जितना भी जीडीपी था उसके मुकाबले इस बार हम 6.7% ग्रो किए हैं। अच्छा, मैं आपको नंबर से भी दिखाता हूं ताकि आपको सब कुछ क्लैरिटी मिल जाए। ये जो फिगर्स हैं ये डायरेक्टली मिनिस्ट्री के द्वारा रिलीज किए गए हैं। आप भी चाहो तो मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स में जाएंगे तो वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसको रिपोर्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने इसका ये स्क्रीनशॉट लगाया है, तो इसमें अगेन आप वही चीज देख पाओगे। यहां पर जो जीडीपी हम कैलकुलेट कर रहे हैं जीडीपी फॉर क्वार्टर वन 2024-25, और ध्यान रखिएगा ये बेसिकली हम रियल जीडीपी की बात कर रहे हैं, मतलब 2011-12 का जो बेस ईयर है, आपको याद ही होगा जीडीपी का जो कैलकुलेशन होता है, अगर हम निकालते हैं करंट प्राइस के हिसाब से 2024-25 में इस समय क्या प्राइस है उस गुड्स का, उसके आधार पर निकालेंगे तो वो हमारा नॉमिनल जीडीपी निकल कर आएगा। लेकिन हमें अगर रियल जीडीपी चाहिए तो हमें बेस प्राइस का लेना चाहिए। तो 2011-12 का जो बेस प्राइस का उसके आधार पर तो यहां पर आप देख सकते हैं कि प्राइवेट फाइनेंशियल कंजम्पशन मतलब ये सी हो गया, ठीक है। तो प्राइवेट फाइनेंशियल कंजम्पशन यहां पर हुआ है 24 लाख करोड़, और इसको अगर आप कंपेयर करो पिछले साल जो हुआ था प्राइवेट कंजम्पशन वो था 22 लाख करोड़। उसी प्रकार से आप हर एक चीज देख सकते हैं, यहां पर गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर कितना रहा, इन्वेस्टमेंट कितना रहा, एक्सपोर्ट कितना रहा, इंपोर्ट कितना रहा। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो पिछले साल यहां पर जो टोटल प्रोडक्शन हुआ था पहले क्वार्टर में वो था 40.91 लाख करोड़, और इस बार कितना हुआ है, इस बार हुआ है 43.63 लाख करोड़। मतलब जंप कितना आया है पिछले साल के मुकाबले, ये आया है 6.7% का। आई होप आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका जीडीपी का जो डेटा है वो हमें देखना होता है। अच्छा, इसमें एक और चीज ध्यान रखिएगा, यहां पर राइट साइड में अगर आप देखोगे तो ये शेयर बता रहा है, मतलब कंजम्पशन का शेयर आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा। कंजम्पशन मतलब मैं, आप सभी लोग जो बाजार में जाकर सामान खरीदते हैं तो उसी को प्राइवेट कंजम्पशन कहा जाता है। तो पिछले साल आप देख सकते हैं यहां पर प्राइवेट कंजम्पशन का शेयर था ओवरऑल जीडीपी में 55.9%, जो कि इस बार बढ़ गया है 56.3%। लेकिन यहां पर देखने वाली चीज है कि जो गवर्नमेंट का शेयर है, गवर्नमेंट जो एक्सपेंडिचर करती है, तो वहां पर पिछले साल 10.2% इनका शेयर था, जो कि इस बार गिरकर हो गया है 9.5%। मतलब इससे आपको साफ देखने को मिल रहा होगा कि सरकार एक्चुअली कम खर्च कर रही है, ठीक है। यहां पर अब हम बात करें तो ये स्लो डाउन क्यों आया है। देखिए यहां पर जैसा मैं आपको बोल रहा था कि जो इकोनॉमिस्ट हैं वो पहले से ही यहां पर अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं, तो अनुमान ये लगाया जा रहा था कि जो जीडीपी का डेटा है वो 6.8% हो सकता है, लेकिन ये इससे भी कम आया 6.7%। और इनफैक्ट अगर आप आरबीआई का भी अनुमान देखोगे, आरबीआई ने कहा था कि 7.1% रह सकता है, उससे भी ये कम आया है 6.7%। देखिए यहां पर जो इकोनॉमिस्ट सर्वे किए गए थे उनके द्वारा दो मेन फैक्टर बताया जा रहा है GDP Growth के स्लो डाउन का। एक है आपका इलेक्शन और दूसरा है अर्बन कंजम्पशन। देखिए क्या होता है ना कि जब भी इलेक्शंस आ रहे होते हैं तो सरकार जो इन्वेस्टमेंट है, बहुत सारी जो खर्चे हैं उसको रोक देती है, उसके बजाय सरकार सब्सिडी वगैरह ज्यादा देती है। तो यही एक मेन कारण होता है जिसकी वजह से इलेक्शंस के दौरान यहां पर जो सरकार का खर्चा है वो गिर जाता है। इनफैक्ट अगर आप ध्यान से देखोगे यहां पर गवर्नमेंट का फाइनल कंजम्पशन ग्रोथ ये माइनस में आया है, माइनस zero point two percent. In fact ये जो रॉ डेटा मैंने आपको दिखाया था, अगर आपने इसमें ध्यान से देखा होगा तो पिछले साल सरकार ने क्वार्टर वन में खर्च किए थे 4.15 लाख करोड़, लेकिन इस बार कितना किया है, उससे भी कम किया है 4.14 लाख करोड़। मतलब ये हुआ कि सरकार यहां पर जो खर्चा है वो एक्चुअली कम की है, और इसी की वजह से यहां पर जो ये एक बड़ा इंपैक्ट हुआ इलेक्शंस का, इसकी वजह से हमारे जीडीपी में स्लो डाउन देखने को मिला है। फिर दूसरा यहां पर बताया जा रहा है कि अर्बन एरियाज में जो कंजम्पशन है वो शायद पिक नहीं हो पा रहा, उसमें थोड़ी सी गिरावट हुई है, जिसकी वजह से ओवरऑल यहां पर गिरावट हुआ है GDP Growth के नंबर्स में।
फिर इसके अलावा यहां पर एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको दिखाता हूं। देखिए यहां पर आपको पता होगा अभी रिसेंटली बजट आया था जिसके अंदर कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात कही गई थी। देखिए कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है एंड मैं काफी ज्यादा फोकस करता हूं कि सरकार इस बार के बजट में कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना करने वाली है। तो यहां पर अगर आप नंबर देखोगे तो बताया गया सरकार 11.1 लाख करोड़ रुपए खर्च करने जा रही है कैपिटल एक्सपेंडिचर, मतलब फ्लाईओवर्स बनाना, रोड्स बनाना, बाकी के जो एसेट बनाना जिससे सरकार को भी इनकम आ सके, जो लॉन्ग टर्म चले। और पिछले कुछ वर्षों में आप देखिए तो इसमें अच्छी खासी ग्रोथ हुई है। तो हुआ क्या है यहां पर, प्रॉब्लम यह हुआ है कि सरकार ने जितना बजट एलोकेट किया था कैपिटल एक्सपेंडिचर पर 11.1 लाख करोड़ का, उसमें से सरकार पहले क्वार्टर में सिर्फ 16.3 परसेंट ही खर्च की है। और देखिए इसका भी एक मेन कारण बताया जा रहा है, इस बार हीट वेव काफी देखने को मिला था। अब हीट वेव में क्या होता है कि जो कंस्ट्रक्शन का काम है, बहुत सारे जो वर्क हैं वो रुक जाते हैं, लोग काम नहीं करना चाहते। तो इसी की वजह से यहां पर यह बहुत बड़ा इंपैक्ट हुआ है, जिसकी वजह से सरकार खर्चा नहीं कर पाई है, कैपिटल एक्सपेंडिचर उतना नहीं हुआ। अगर वही चीज अगर आप पिछले साल से कंपेयर करो, पिछले साल क्वार्टर वन में सरकार का जितना भी कैपिटल एक्सपेंडिचर होना था उसमें से 27.8 परसेंट ऑलरेडी सरकार ने कर दिया था, लेकिन इस बार कितना किया, सिर्फ 16.3 परसेंट। तो ये आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर प्रॉब्लम क्या हुआ है, ये GDP Growth में क्यों गिरावट आई है। बेसिकली सरकारी जो खर्चा है, सरकार जो खर्चा कर, कर सकती थी वो नहीं की है। और इसके अलावा बाकी के भी नंबर्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो कोर इंडस्ट्रीज के डेटा हैं, फॉरेक्स रिजर्व अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, ये 681 बिलियन डॉलर हमारा पहुंच गया है फॉरेक्स रिजर्व। और आगे क्या होगा, देखो अब आगे क्या है ना कि आगे आने वाले महीनों में भी कुछ कुछ खतरा है। खतरा क्या है मैं आपको बताता हूं। स्पेशली जो गोल्डमैन सैक्स का डेटा सामने आया है, उनका जो अनुमान आया है, उनका ये कहना है कि GDP Growth में गिरावट होगी। 2024-25 का जो हमारा GDP Growth है वो 6.7 परसेंट पर आ जाएगा, जो कि अगर आप पिछले वाले फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर करेंगे तो बहुत कम है। पिछला जो 2023-24 का हमारा डेटा सामने आया था GDP Growth का, वो आया था 8.2 परसेंट। ये मैं पूरे साल भर की बात कर रहा हूं। तो इसको फर्दर गिराकर यहां पर किया गया है 6.7 परसेंट। आरबीआई ने भी यहां पर कमी की है। तो अब जरूरी हो जाता है कि जीडीपी को पुश करने के लिए, जीडीपी को बढ़ाने के लिए आरबीआई जो है वो इंटरेस्ट रेट में गिरावट करे। लेकिन अभी आरबीआई इंटरेस्ट रेट में गिरावट करने के लिए रेडी नहीं है, क्योंकि आरबीआई का यह कहना है कि देखिए इस समय इन्फ्लेशन का भी खतरा है, अगर हम इंटरेस्ट रेट गिरावट कर देंगे, रेपो रेट में गिरावट कर देंगे तो हो सकता है कि इन्फ्लेशन और ज्यादा बढ़ जाए इकोनॉमी के अंदर, जो कि आरबीआई नहीं चाहती। स्पेशली इन्फ्लेशन अगर आप देखोगे तो फूड के अंदर काफी ज्यादा इन्फ्लेशन देखने को मिला है, जो वेजिटेबल्स वगैरह, एंड ये तो मैं रोज एक्सपीरियंस कर रहा हूं, ऑनलाइन ऑर्डर वगैरह मैं करता रहता हूं, तो उसमें देखने को मिलता है साफ साफ आलू प्याज ये सब के दाम अगर आप देखिए तो काफी ज्यादा इस समय हो गया। मतलब एक एक किलो आलू प्याज करीब पचास रुपए, चालीस रुपए, साठ रुपए इस तरह के देखने को मिल रहे हैं। यूजुअली ऐसा देखने को नहीं मिलता था, पंद्रह बीस रुपए इसके हिसाब से आसपास रहता था। तो ये फूड प्राइसेस में जो बढ़ोतरी हुई है, इन्फ्लेशन हो रहा है, जिसकी वजह से रेपो रेट में गिरावट नहीं हो पा रही। अब देखते हैं आरबीआई ये कैसे हैंडल करती है, क्योंकि एक तरफ आपको जीडीपी भी बढ़ाना है, दूसरी तरफ इन्फ्लेशन को भी कंट्रोल करके रखना है। आपका क्या सोचना है इसको लेकर, इस वीडियो के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि कौन सा institution world economic outlook report को प्रेजेंट करता है, रिलीज करता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में गिरा देता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ सकते हैं। और अगर आप कल वाला बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, कल से हमारा क्लास स्टार्ट हो रहा है प्रतिज्ञा प्लस का, you can join them by using this code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो, वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।